गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आपने शुरू से फ़र्स्ट क्लास में पढ़ चुके हो संज्ञा किसे कहते हैं, है ना? अब उस, अब जानेंगे हम संज्ञा के भेद वगैरह के बारे में समझेंगे। आओ समझें। हमारे आसपास अनेक व्यक्ति, प्राणी और वस्तुएँ होती हैं। उन सभी के नाम होते हैं और इन नामों को हम संज्ञा कहते हैं। पता लग गई ना संज्ञा किसे कहते हैं? जिनके पर्सनल अपने नाम होते हैं, उन्हीं को हम संज्ञा कहते हैं। जैसे राजन एक भला लड़का है, विद्यालय में सभी मित्र उसकी प्रशंसा करते हैं। वह किताबें मेज पर रखता है। घर में माता पिता भी उसे बहुत स्नेह करते हैं। इन वाक्यों को रेखांकित शब्द में रेखांकित शब्द किसी न किसी व्यक्ति, राजन, लड़का, माता पिता मित्र, वस्तु, किताबें, मेज, स्थान, घर, विद्यालय, भाव, ये प्रशंसा, स्नेह आदि के नाम है। तो यही हमारी संज्ञा है। तो इन्हीं के हमारी संज्ञा की परिभाषा बनी। व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी या भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। अब इसी के उस पर हमारी संज्ञा के भेद भी बनते हैं। तो संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तीन। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। ये जैसा आपने उसे पढ़ा था, प्राणी, व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो ठीक है, तो इसके आधार पर इसके भेद हैं। सबसे पहले आता हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा में वो होते हैं जिसमें उसको पर्सनल नाम से पुकारा जाता है। जैसे राम का रामपुर, तो जिनके अपने नाम होते हैं उनको हम संज्ञा कहते हैं। इमारत, अगर इमारत तो, तो आ जाएगी जहाँ जातिवाचक में, और इमारत का नाम है लाल किला, तो लाल किला आ जाता हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा में। इसी तरह से जातिवाचक, बच्चे, बच्चे का नाम नहीं है, उस बच्चा कोई भी हो सकता है, तो वह हमारे जातिवाचक। ठीक है, ये तो हो गया हमारी व्यक्तिवाचक और जातिवाचक। अब आती है हमारी भाववाचक संज्ञा। भाव जैसे हमारी दोस्ती बहुत गहरी होती है, गहरी है। आपसे मिलकर खुशी हुई, संजना को हँसी आ गई। यहाँ दोस्ती, खुशी, हँसी शब्द भाव के बारे में बता रहे हैं, यानी किसी के गुण दोष के बारे में जो बताते हैं वही हमारी भाववाचक संज्ञा कहलाती है। जैसे वीरता, लालच, बचपन, बुढ़ापा, खुशी, दुख आदि। ठीक है, ये तो हो गया हमारे भाववाचक संज्ञा, यानी किसी गुण दोष को बताने वाले को भाववाचक संज्ञा कहते हैं। अब भाववाचक संज्ञा तो हमारी सभी तरह से बनती है, जातिवाचक से भाववाचक में बदलना और सर्वनाम से भी भाववाचक संज्ञा बनती है। जैसे दोस्त का दोस्ती, मित्र का मित्रता, उसी तरह से सर्वनाम से अपना अपनापन, पराया परायापन। फिर बनती है क्रिया से भी बनती है भाववाचक संज्ञा, जैसे पढ़ना पढ़ाई, खाना खाया, है ना, हंसना हँसी, ये हमारी क्रिया से बनी। और विशेषण से भी होती है, खुशी का खुश का खुशी, दुखी का दुख, ये हमारी विशेषण से बनती है। भाववाचक संज्ञा सभी तरह से बनती है, जातिवाचक से, विशेषण से, सर्वनाम से।
ठीक है, अब हमने पूरा पाठ पढ़ा। अब पाठ में हमने क्या जाना? तो हमने पाठ में समझा, किसी भी व्यक्ति वस्तु, स्थान, प्राणी या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। फिर इसके बाद हमने समझा संज्ञा के भेद। संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तीन। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। ठीक है? अब हमने आगे नीचे भी जाना था कि भाववाचक संज्ञा कैसे बनती है। तो भाववाचक संज्ञा जातिवाचक संज्ञा से सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनती है। ये याद कर लेना, इसी पे प्रश्न बन के आते हैं कि संज्ञा किसे कहते हैं, संज्ञा के भेद लिखो। इस तरह से। अब आओ जांचें। अब आपने पूरा पाठ पढ़ लिया, उसकी करते हैं हम एक्सरसाइज। आपको यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं, जिसमें से छांटे आपको व्यक्तिवाचक और जातिवाचक और भाववाचक संज्ञा में के कॉलम में लिखने हैं। तो जैसे आ गए हमारे व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ गई रामायण, नीलम, नेपाल। फिर जातिवाचक संज्ञा में इसी तरह से चावल, सूर्य, बस्ता। भाववाचक संज्ञा है हमारी ईमानदारी, बचपन, अच्छाई। फिर दिए गए वाक्य में संज्ञा शब्द चुनकर उनके भेद लिखो। यहाँ पर वाक्य दे दिए गए हैं। वाक्य से पहले तो छांटिए संज्ञा कौन सी है, फिर संज्ञा का नाम लिखना है कौन सी संज्ञा है। जैसे हम वीरता से लड़े तो इसमें वीरता संज्ञा है और कौन सी संज्ञा है? ये भाववाचक संज्ञा। इसी तरह से सूरज व्यक्तिवाचक संज्ञा है, फिर है लड़कियाँ हमारी जातिवाचक संज्ञा, फूल जातिवाचक संज्ञा है और अमर व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब आपको रिक्त स्थान में संज्ञा भरनी है। संज्ञा कॉलम में जो दे रखे हैं उससे हमें भाववाचक संज्ञा बनाकर रिक्त स्थान में भरनी है। जैसे मुझे भूख लगी है, गन्ने में बहुत मिठास थी, रेखा को प्यास लगी है, सभी के साथ अपनापन रखो, उसे ईमानदारी से, उसने ईमानदारी से काम किया। और फिर है उदाहरण के अनुसार चित्र देखकर उनके लिए उनके लिए उचित संज्ञा शब्द लिखो। जिस तरह से अब बिल्ली का दे रखा है, बिल्ली का नाम दे दिया तो हमने बिल्ली का नाम दिया किट्टी। और बिल्ली क्या है? जातिवाचक। और कैसी बैठी है? उदास। तो हो गई उदासी भाववाचक संज्ञा। इसी तरह से माता का नाम दिया प्रिया। माता क्या कर रही हैं? स्नेह, बच्चे से प्यार कर रही हैं। और जातिवाचक संज्ञा को हमारी माँ। इसी तरह से रोहन, लड़का, हँसी। मिठ, मिठाई में रसगुल्ले, मिठाई और मिठास। अभी आपको पहली यहाँ दे रखी है वर्ग पहली, इसमें आपको दे रखे हैं तो ये शब्द लिखने हैं। जैसे पहले में आ गया हमारा सपेरा, सांप, है ना, सड़क, नाक, ये भरने आपको चित्र देख के भरने हैं। फिर है इसके शब्दार्थ जो आपको ये कॉपी में करने हैं।
कि संज्ञा किसे कहते हैं? उदाहरण सहित लिखिए। संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे रमेश, स्कूल, उत्साह। और संज्ञा के कितने भेद होते हैं? नाम लिखिए। संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। ठीक है, ये लेसन आपका पूरा हो गया।